तो यहां मैं आपको लाइटर से इसे गरम करके दिखाता हूँ आप लोग देख सकते हैं हमारा ये ओईल गरम होने लगा है तो भाई लोगो कैसे हो तो स्वागत में लेक और नहीं वीडियो में आप देखरें मेरा चैनल केर फ़र यू आज हमाँ आपके लेक और नहीं रेमिडिय लिखे आया हूँ तो आज के माई रेमिडिय होने वाली है कि हम अपनी फटी एडियो को वापस ठीक कैसे कर सकता है अगर आपके भी एडियो फटी भी हैं और वो कुछ जादा ही सड़्डियो के मौसम में आके पड़ी आती हैं उसका नसर ब्लड निकलता है या फिर आपके दर्द रहता है आप अपनी एडियो जमीन पे पर नहीं रख पाते हैं और वीडियो स्टाट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सालीगे वैल आ동 दबाते जिए तो इस रैमेडियो को आप किसी स्टेल के बड़तन के अंदर बनाईए तो हमें स्टेल के बरतन के अंतर क्यों बनाना है मैं आगे आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो हमको सबसे पायर लेना है मोम बत्ती ये हर घर में एजली मिल जाती है तो फ्रेंट्स आप देख लिजिए आपको इतना बड़ा पीस मोम बत्ती का लेना है इसके बाद हम इसको इस तरह घिस लेंगे तो आप लोग देख सकते हैं मैंने यहां पर मोम ले लिए मोम के अंदर ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपकी फटी एडियो को बहुत जल्दी वापिस ठीक कर देते हैं हील कर देते हैं और आपके एडियो को पहले की तरह कोमल और खूबसूरत बना देगा तो फ्रेंट्स मोम लेने के बाद हमें लेना है ओलिव ओईल तो मैं इसके अंदर तीम चम्मच एड़ करूंगा ओलिव ओईल की अगर आपके पास ओलिव ओईल नहीं है तो आप कोकोनट ओईल भी ले सकते हैं ओलिव ओईल हम लेने के बाद इससे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे तो वीडियो के स्टार्टिंग मैंने आप सिकाता कि आपको ये रेमिडी स्टेल के बड़तन के अनदर बनानी है तो इस्टेल के बड़तन के अंदर हमें क्यूं बनानी है मैं आपको बता दूँ क्योंकि हमें ये 20-30 सेकंड के लिए गैस पे रखना है और इसे गरम करना है ताकि ये मूँ अच्छी तरह इस ओयल के अंदर मिल सके तो चलिए फ्रेंट्स मैं आपको करके दिखाता हूँ तो यहां मैं आपको लाइटर से इसे गरम करके दिखाता हूँ तो यहां मैं आपको लाइटर से इसे गरम करके दिखाता हूँ आप लोग देख सकते हैं हमारा यह ओइल घरम होने लगा है आपको करके दिखाता हूँ आपको करके दिखाता हूँ झाल झाल तो ये oil इतना गरम काफी है तो चले फ्रेंट्स अब हम इस remedy को चित्रा मिक्स कर लेते हैं तो आप लोग देख सकते हैं मूम इस oil के अंदर अच्छी तरा मिक्स हो चुकी है तो चले मैं आपको बताता हूँ ये remedy आपको कैसे इस्तमाल करनी है और इस remedy का result आपको जब मिलेगा जब आप इसे दो से तीन दीन अपने पैरोपे लगाते रहेंगे फ्रेंट्स इसका continue use करें जब तक आपकी AD ठीक न हो जाए तो आप खेर रखें कि आपको ये लगाने के बाद चरना नहीं है फिनना नहीं है आपको आदे घंटे ऐसे ही बैठे रहना है और अपने पैर पर इस remedy को लगा रहने देना है इसके बाद cotton की मदद से या फिर किसे towel की मदद से आप इस remedy को साफ कर सकते हैं तो friends यह थी आज की मेरी वीडियो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई हो हमारे वीडियो को like करें शेयर करें और जाते जाते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें